इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते ह और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. आर्बिटेल एंटी 50 टैबलेटी यार एक दवा है, जिसका इस्तेमाल उच्छ रक्चाप के इलाज के लिए किया जाता है. रक्चाप को कम करके, यह भविश्य में होने वाले दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है. इस दवा के साथ प्रारंभिक उप्चार भी दिल के दौरे के रोगियों में जीवित रहने की संभावना में सुधार करता है. भूजन के साथ आर्बिटेल एम्टी 50 टैबलेट इयार को प्रति दिन एक नियत समय पर लेने की सलाह दी जाती है, ताकि खून में दवा का स्तर एक समान बना रहे. जब तक आपके डौक्टर ने सलाह दी हो तब तक इसे लेते रहें. यदि आप अच्छा महसूस करते हैं, तब भी इस दवा को अपने आप बंद न करें क्यूंकि उच्छ रक्चाप के अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं. यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है. नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रहना, अपना वजन कम करना और स्वस्था हार खाने से भी आपके रक्चाप को नियंत्रित करने में मदद मिलेगी. इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें. इस दवा के कुछ सामाने दुष्प्रभावों में सिर्दद, कमजोरी, चक्कर आना, रक्चाप में कमी और रक्ट में पोटेशियम का स्तर बढ़ जाना शामिल है. यह दवा लेते समय पोटेशियम युक्ट भोजन और पूरक आहार से बचने की सलाह दी जाती है. इस से चक्कर आ सकते हैं, गारी चलाने से बचें या बैठने की स्थिती से धीरे-धीरे उठें. उपचार के दोरान आपसे रक्ट चाप, रक्ट शरकरा के स्तर, गुर्दे की कार्य प्रनाली, यूरिया या इलेक्ट्रोलाइट्स के स्तर की नियमित निग्रानी के लिए कहा जा सकता है. इसे लेने से पहले, अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवक या किड्नी की कोई समस्या है. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना होगा कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं विशेश रूप से वे जो उच्च रक्चाप या हरदय की स्थिती का इलाज करने के लिए उप्योग की जाती है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद